सागर में पुराने बस स्टैंड को पुनह चालू कराने को लेकर लगतार प्रदर्शन किया जा रहा है एक तरफ जहां मुख्याले पर हड़ताल पिछले आठ दिनों से चल रही है तो हैं दूसरे तरफ ब्लॉक स्टर पर भी इस तरह की प्रदर्शन की खबरे सामने आने लगी है गढ़ा कोटा परिचालक संग ने मार्ग पर सड़क पर उतर कर जाम लगा दिया लेकिन जैसे ही प्रशासन को इसकी जानकारी लगी तो अधिकारी मौके पर पहुँचे संग ने दो दिन पहले ही प्रशासन को एक शिकायती आवेदन दे कर इस बात कि आशंका जाहिर की थी और कहा था कि अगर बस स्टैंड चालू नहीं किया गया सिटी बसों को बंद नहीं किया गया तो इसके विरोध में बस सड़क पर उतरने के लिए मजबूर होंगे और उनने कि आपने मने वने सोंपा और वह उसूचर लेकर चले गए नहीं बहुत सांति कुरों को चकाय जान करें कोई बिवाद नहीं करें इसलिए उसलिए परजाजन ने बेड़े परजाजन जाहिए हमारा पराना भी स्टैंड चालू की आजा है आज को यहां का जो परिए चालक परिचालक संग है तो फुराने बस्टैंड को लेकर द्वारा ग्यापन दिया गया है और मांग की गई ही कि पराने बस्टैंड को फिर से चालू किया जाए लों को समझाइज दी गई है लोग सांसीपूर तरीके से जो है उसमें उसका सागर में डॉक्टर हरी सिंग और मुक्य बस्टैंड और प्राइवेट बस्टैंड को दुबारा चालू करने के लिए बस ऑपरेटर यूनियन और जिला प्रशासन आमने सामने है यूनियन चाह रहा है कि उनका स्टैंड जनहित में फिर से पुराना वाला चालू किया यूनिफॉर्म ही यूनिफॉर्म नियोखान ड्रेसेज सभी सरकारियों प्राइवेट स्कूल कॉलिजों के ड्रेस अब एक ही जगा पर उपलब्ध किंद्रिय विद्याले अमरीन स्कूल, एमैन्वल स्कूल, एक्सिलेंस स्कूल, जैन पब्लिक स्कूल, सीमराइज स्कूल, पताहीरादारा बिल्डिंग, पदमाकर स्कूल के बाजुवाली गली, कबाण खाना, नमकमंडी, कट्राबाजार, सागर, मोबाइल नमबर 786-952-7801-8085-806099-8319487687